हेलो एबरीवन, आज हम ऐसा कॉप्ता लेके आँ हैं, जो बनेगा कद्दू से, ये खाने में बहुत टेस्टी होता है, और फटापट बन भी जाता है, तो आएए देखते हैं कद्दू का कॉप्ता कैसे बनता है, ये 300 गराम कद्दू है, इसे कोड़ा भी करते हैं, इसका कॉ कद्दू को छिल के धोलिये हैं, अब इन्हें ग्रेट करें, कद्दू ग्रेट हो गया है, इसे हाथ में लेंगे, और इसे दबागे इसका पानी निकल गया है, इसे बावल में रखेंगे, और जो कद्दू बचा है, इसका भी पानी निकल लेंगे, कर्दू में पानी बिल्कुल नहीं है, अबिस में आधा चमाच नमाग डालेंगे, आधा चमाच लाल मीची पाउडर, चत्थाई चमाच हल्दी पाउडर डालेंगे, धन्या पाउडर आधा चमाच टालेंगे, अंच्वी पाउडर चत्थाई चमाच टालेंगे, गरा मसाला पाडर अधा चमय टालेंगे अजवाईं चाकथाई चमय टालेंगे जटेंगे इसा डाल देंगे एक छोटा प्यास काटके रखेंगे इसे डाल देंगे आथा का पेशन रखेंगे, इसे डाल देंगे, हरी दन्या काटके रखेंगे, इसे भी डाल गे और हुझने अच्छ से मिलाएंगे कद्दू में सपीजे अच्छ से मिक्स हो गया है, अएल लिए हैं, इसे हाथ में लगा लेंगे हब और हो पतले दो बादेों है अर इसका कुपतार्एτε निटे तरह सकती है Ohh कुटे बन गए हां विधे प्राई होने के लिए रेडि नियुद रख़ाचस लेह नह Caputter of the पुप्तों को आएल में डाले हुए दो मिनाट हो गया है का दिने पलट ले घे पुप्ते पलट कर में बीजिये से। बढोरे आप दो घ्लें क्लिएे अबीड इन निकलाम लिगा है इसे कोफटे फराइ होके रेडी है करड़ो के कोफटे खाने के लिए रेडू है कर्तुके खाने cut. यह खाने में के बहुत टेस्ठी होते है और फटा-पड बढ़ की जाते हैं कितने साफ्ट हो यह है चाहे इसे ग्रेवियığın में बना के चाओ लो करिया झाइ बढ़िंगा इस दिए